mdhil में स्वागत है। बहुत सुना हुआ है कि किसी को HIV कैसे होता है और AIDS क्या है। इसके बारे में रिफ्रेश करते हैं Dr Glory Asha Foundation से।
87% लोग भारत में जिनको HIV है उनको ये लैंगिक संपर्क से मिला है और खून आदान से हुआ है और नहीं तो सिरिंज के ज़रिए ड्रग इस्तेमाल करने से हुआ है या प्रेग्नेंट माँ से अपने नवजात शिशु को मिला है। अगर कोई औरत प्रेग्नेंट है और HIV पॉजिटिव है तो 25 टू 45% मामलों में बच्चों को भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। जब कोई HIV से संक्रमित होता है तुरंत वो AIDS स्टेज पे नहीं पहुंचते। वे HIV पीड़ित हो सकते हैं और एंटीबॉडी टेस्ट पॉजिटिव निकल आता है तो भी वे कई सालों तक स्वस्थ रह सकते हैं। हम एक आदमी को AIDS है तब कहते हैं जब उनका सी डी फोर काउंट 200 से नीचे आ गया हो। एक स्वस्थ इंसान में ये काउंट 500 से 1500 सेल पर क्यूबिक मिलीमीटर खून में होता है। काफ़ी टाइम लगता है ये काउंट 200 तक आने में।
सी डी फोर काउंट क्या है डॉक्टर?
सी डी फोर सेल इंसान के शरीर में इन्फेक्शन से बचाने की इम्यूनिटी प्रदान करने में मदद करता है, पर इस बीमारी में वो इम्यूनिटी सेल ही वायरस से इन्फेक्ट हो जाता है। तो किसी इंसान की सी डी फोर काउंट 200 से कम है और शरीर में एक या ज़्यादा इन्फेक्शंस हो गए हैं तो तब उस स्टेज को AIDS बुलाते हैं। तो जब तक शरीर में सी डी फोर काउंट नॉर्मल है तब तक बाहरी इन्फेक्शन से शरीर अपने आप को बचा सकता है। पर वक्त के साथ ये वायरस बाकी सी डी फोर सेल्स पे भी आक्रमण करने लगता है और जब सेल की संख्या गिरने लगती है तो ऐसे में शरीर अपने आप को इन्फेक्शन से बचा नहीं पाता। तब व्यक्ति कई तरह के इन्फेक्शंस का शिकार बन जाता है। तो हम व्यक्ति के HIV इन्फेक्शन को सी डी फोर काउंट टेस्ट के ज़रिए मॉनिटर करते हैं।
वेल, हमें काफ़ी जानकारी मिली HIV इन्फेक्शन के बारे में, ये कैसे आता है और AIDS क्या है। Thank you doctor Glory, mdhil में शामिल होने के लिए आपको भी थैंक यू।